रसमलाई, जिसका नाम सुनते ही सब, चाहे बच्चा हो या बूढ़ा, सबके मुँह में पानी आ जाता है। तो आज हम शेयर कर रहे हैं मुँह में घुल जाने वाली रसमलाई की tested tried recipe. Full proof recipe है। आप लोग आँख बंद करके इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हो और यकीन मानिए इतनी टेस्टी बनेगी कि मार्केट से ज़्यादा आपको पसंद आएगी। Hello everyone, this is Shraddha Varshney from Shraddha's Health Affair. Welcome to my channel. तो आइए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिया है पैकेट वाला टोन्ड दूध। आ, तो टोन्ड दूध एक होता है सिंगल टोन, एक होता है डबल टोन। तो ये सिंगल टोन दूध लिया है डेढ़ लीटर। इसे मैंने देखिए जिस भगोने को मैं चला रही हूँ उसमें उबलने के लिए रखा है और दूसरी तरफ मैंने लिया है एक लीटर फुल क्रीम दूध। ठीक है, तो जो एक लीटर लिया है वो फुल क्रीम दूध है और जो बड़े भगोने में है वो डेढ़ लीटर टोन्ड मिल्क है। ठीक है, तो सिंगल टोन दूध लेना है पैकेट वाला, या आप गाय का दूध भी यूज़ कर सकते हो। अब इसे मैंने एक उबाला दिया, गैस को बंद कर दिया, दो मिनट के लिए गैस छोड़ देंगे बिल्कुल दूध को। तब तक मैंने क्या किया, एक कटोरी में लिया एक बड़ा टेबल स्पून पानी और उसमें उतनी ही क्वांटिटी में विनेगर मिलाया, लगभग दो टीस्पून विनेगर। और मिक्स करने के बाद इस डाइल्यूटेड पानी को, इस पानी को हमें दूध में थोड़ा-थोड़ा डालना है और उसको हल्के हाथों से स्टर करना है। ध्यान रखना है पानी एक साथ नहीं डालेंगे। अगर आप एक साथ डाल देंगे तो दूध में एकदम से झटका लगेगा और जो हमारा छेना तैयार होगा वो बहुत हार्ड हो जाएगा। तो आप देखिए जैसा प्रोसेस मैं कर रही हूँ, थोड़ा-थोड़ा डाल रही हूँ और इस तरह से घुमा घुमा के उसको हल्का हल्का हर तरफ डाल रही हूँ ताकि दूध हमारा बहुत धीरे धीरे और आराम से फटे। अब ये देखिए, आपको मैं हर स्टेज में इसीलिए दिखा, देखिए अब मैंने डालना रोक दिया क्योंकि दूध मेरा पूरी तरह से यहाँ पे जो भगोने में आप देख रहे हो पानी अलग हो गया और दूध का जो मोटा पार्ट है, छेना है, वो अलग हो गया। तो इस तरह से मैंने ये छेना तैयार कर लिया। अब मैंने यहाँ पहले से ही एक स्ट्रेनर लिया हुआ है और उसके ऊपर एक कपड़ा रख रखा है, सूती कपड़ा। और ये तुरंत ही हमने इसमें देखिए आप कितना भाप निकल रही है, गरम-गरम है, बिल्कुल तुरंत ही इसे पानी से अलग कर देना है। ठीक है, हमें गर्म पानी में ज़्यादा देर नहीं रखना है। ये सब सारी टिप्स हैं, आपको ध्यान रखनी है। आप गर्म पानी में रखोगे तो उसका कुकिंग प्रोसेस चलता रहेगा। तो उसका कुकिंग प्रोसेस रोकने के लिए हम क्या करेंगे, पानी निकालने के बाद हमने इसे इस तरह से रखा और तुरंत ही इसके ऊपर अब हम डाल रहे हैं अपना टैप वाटर, यानी नॉर्मल वाटर, ना फ्रिज का ना गर्म। इस तरह से टैप वाटर डालेंगे ताकि इससे हमारे दो फायदे होंगे। एक तो हमने जो सिरका डाला है उसका जो स्मेल या खटास होगी वो निकल जाएगी, दूसरा इसकी जो गर्माहट है वो बंद हो जाए, कम हो जाएगी, यानी इसका कुकिंग प्रोसेस है वो रुक जाएगा। तो छेना हमारा बिल्कुल भी टाइट नहीं होगा। तो बिल्कुल इसी तरह से आपको छेना बनाना है। अब इसका पानी कैसे निकालना है ये देखिए, हल्के हाथों से मैंने एक स्पून लिया है और इस तरह से प्रेस कर रहे हैं, ठीक है? आप हल्के हाथों से देखिए मैं प्रेस कर रही हूँ और जितना पानी इजीली निकल जाएगा उतना मैं इसमें से रिमूव करती रहूँगी। अब इसकी पहचान क्या है वो भी मैं आपको दिखाऊँगी। ये देखिए, अब जब ये हाथ लगाने हो गया है, हाथ लगाने लायक तो मैंने इसको क्या किया, हल्का सा स्क्वीज़ किया और इस तरह से इसको निचोड़ रही हूँ ताकि जितना पानी है वो अपने आप बाहर आ सके। बस, ये देखिए, अब जब लगेगा कि इसमें से बूंद बूंद करके, देखिए अभी तक पूरी धार गिर रही थी, पर जैसे ही इसमें से एक एक बूंद करके टपकेगा, ये देखिए, देखा आपने? तो इसका मतलब इसमें अब बहुत ही हल्का सा मॉइस्चर रह गया है। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, ये देखिए, जो धार है ये अब पहले की तरह नहीं है, इस तरह से बूंद बूंद करके गिर रही है। तो बस इस टाइम पे अब हम इसे रोक देंगे। और छेने को तुरंत ही एक मैंने बड़े परात में ले लिया है। इसे अब हमें मसलना है। ध्यान रहे ये सब काम आपको फटाफट करने हैं, गरम गरम में ही करने हैं, पर ये इतना गरम नहीं है कि आप हाथ ना लगा सकें, आराम से आप इसमें हाथ लगा सकते हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून अरारोट पाउडर। आप यहाँ पे कॉर्नफ्लावर भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हमें अपनी हथेली की मदद से इसे मिक्स करना है। अब आप देखिए मैं इसे किस तरह से मसल रही हूँ। जो मेरा पाम वाला पार्ट है, यानी हथेली का जो हिस्सा है, उससे हमें इस तरह से इसको मसलना है। जब आप पहले स्टार्ट करेंगे तब आप देखोगे कि इसमें हल्का हल्का दाना रहेगा, वो आपको हाथ में महसूस भी होगा। और लगभग पाँच मिनट तक हम इसे चार से पाँच मिनट आराम से इसको इसी तरह हल्के हाथों से हम मसलते रहेंगे। और लास्ट में आप देखोगे कि ये एक डो के फॉर्म में आ जाएगा और बिल्कुल चिकना हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये डो मेरा तैयार हो चुका है। इसे एक तरफ रख देती हूँ और आगे का प्रोसेस हमें क्या करना है वो मैं दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो मैंने एक लीटर फुल क्रीम दूध उबलने रखा था, उस दूध में भी बॉईल आ चुका है। ये मैंने सिम गैस पे रखा है, यानी बिल्कुल स्लो गैस पे रखा है। और इसमें देखिए अच्छे से उबाला आ चुका है और लगभग 10 मिनट इसे हो गए हैं उबलते हुए। तो अब इसमें मैं कुछ चीज़ें ऐड करने वाली हूँ। यहाँ पे हम मिठास के लिए डालेंगे शुगर या कोई भी मीठी चीज़ जो आप यूज़ कर सकें। आ, मैं यहाँ पे खांड यूज़ कर रही हूँ, देसी खांड। आप यहाँ पे शुगर भी यूज़ कर सकते हैं मिठास के लिए। तो यहाँ पे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग पाँच से छः टेबल स्पून शुगर डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने चार टेबल स्पून डाली थी फ्रेंड्स, पर बाद में मुझे ये थोड़ी कम लगी थी, इसलिए मैं पहले ही बता रही हूँ। मैंने बाद में इसमें दो टेबल स्पून और डाली, तो इसीलिए आप five to six table spoon अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे शुगर डाल सकते हैं। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ, मेरे पास है ये रबड़ी प्रीमिक्स। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा आप लोगों को इस प्रोडक्ट के बारे में बता देती हूँ। फ्रेंड्स, मेरी ऑनलाइन क्लासेस चलती हैं जिसमें मैंने शरबत और शेक्स की प्रीमिक्स की क्लास ली थी, आप देख सकते हो, ये सब मैंने बनाना बताया था क्लास में। जिसमें आप देख सकते हो आइस टी है, काला खट्टा है स्क्वैश है मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं जो बनाना शेक है, स्ट्रॉबेरी शेक है, रोज़ सिरप है आ, मतलब जितने भी तरह के शरबत और सिरप होते हैं, शेक्स होते हैं, वो सब मैंने यहाँ प्रीमिक्स बताया है बनाना, जिसमें से एक है मेरे पास ये रबड़ी प्रीमिक्स, इसके अलावा मैंने कुल्फ़ी प्रीमिक्स बताया है, बहुत सारी वैरायटी बताई है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं ये क्लास लेने में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, अपना आ, मुझे ईमेल आईडी दें या मेरे फेसबुक पेज जो कि सेम नाम से है Shraddha's Health Affair, वहाँ पर आप मुझे फॉलो करें। वहाँ पर इस क्लास की सारी डिटेल दी हुई है, कितनी फ़ीस है, बहुत ही नॉमिनल फ़ीस है वन नाइन नाइन, जी हाँ सिर्फ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ है इस फ़ीस की, इस क्लास की फ़ीस, और बहुत ही इजी हो जाता है सब कुछ बनाना। तो ज़्यादा डिटेल के लिए प्लीज़ फेसबुक पे मुझे फॉलो करें Shraddha's Health Affair, या फिर मुझे पर्सनल पे कांटेक्ट करें। तो मेरा पर्सनल नंबर भी आपको फेसबुक Shraddha's Health Affair पे मिल जाएगा। और ये देखिए मैंने डाला है दो टेबलस्पून यहाँ पे रबड़ी प्रीमिक्स। अब मुझे ये ज़्यादा बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें सारे फ्लेवर एडेड हैं और मुझे एक्स्ट्रा यहाँ पे इसे गाढ़ा करने के लिए बहुत ज़्यादा उबालना नहीं पड़ेगा, मेरा काम बहुत ही आसान हो गया। हालांकि उसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स भी ऐड किए हुए थे, पर यहाँ पर क्योंकि हम रस मलाई बना रहे हैं तो मेरे पास है यहाँ पे काजू बादाम और पिस्ता, जिसे मैंने क्रश करके बिल्कुल बारीक पाउडर फॉर्म में रखा हुआ है। हल्का सा इसमें क्रम जैसे होता है ना कोर्सली ग्राइंड, वो कर रखा है। तो दो टीस्पून मैंने ये बारीक कटे हुए काजू बादाम और पिस्ता भी इसमें डाल दिए हैं। बस लगभग पाँच मिनट बॉईल करेंगे और उसके बाद हम गैस बंद कर देंगे। तब तक हम चाशनी प्रिपेयर कर रहे हैं। तो यहाँ मैंने लिया है वन कप भर के शुगर यानी चीनी, और किसी भी आप कप से भी मेजरमेंट कर सकते हो, और साथ में हम डालेंगे पाँच कप पानी। तो ये करके हम यहाँ पे गैस को ऑन करेंगे और इस चीनी को घुलने तक पकाएंगे। जब चीनी घुल जाएगी तब हम इसमें अच्छा सा उबाला देंगे। यहाँ पे ये ध्यान रखिए कि चीनी अच्छे से घुल जाए तभी आप छोड़िए। कभी-कभी क्या होता है कि हम रख देते हैं और नीचे से चीनी लग जाती है। अब देखिए हमारा जो दूध था रसमलाई का वो तैयार हो चुका है। उसमें मैं हल्का सा, बहुत ही हल्का सा मुझे, क्योंकि वो रबड़ी प्रीमिक्स है तो उसमें मैंने केसर हालांकि डाली हुई है, पर आ, मेरे को हल्का सा लेमन कलर चाहिए, तो मैंने, मेरे पास है ये केक जो मैं बनाती हूँ उसमें डालती हूँ जेल कलर, तो वो मैंने बिल्कुल एक ड्रॉप, आपने देखा होगा मैंने चम्मच पे निकाला, सिर्फ एक ड्रॉप वो डाला है, क्योंकि केसर से बहुत ही प्यारा कलर मेरे ऑलरेडी दूध में आ चुका है। पर बाज़ार की जो रसमलाई होती है आपने देखा हल्की सी येलोइश होती है, तो वही कलर मैं यहाँ पर दे रही हूँ। और ये देखिए परफेक्ट कलर आ चुका है यहाँ पर, मैं पास से दिखाती हूँ आपको।
ये देखिए, बहुत ही प्यारा कलर आ चुका है और अच्छे से बॉईल हो गया है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। हल्की सी थिकनिंग आ गई है, आप चम्मच पे देख सकते हो कि दूध उस पर कोट हो रहा है, बस इतना ही गाढ़ा हमें करना है। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ये हल्का सा रस मलाई एसेंस, ठीक है। तो यहाँ पे अगर रसमलाई है, राजभोग है या आपके पास मावा एसेंस है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। सिर्फ दो ड्रॉप डाले हैं मैंने और इसकी जगह अगर आपके पास नहीं है आपके पास कोई भी एसेंस तो आप इलायची भी क्रश करके एक्स्ट्रा डाल सकते हो। तो देखिए जब तक हमने ये सब तैयारी करी, यहाँ हमारी चाशनी में चीनी अच्छे से घुल चुकी है और इसको अब हम उबलने देते हैं। इसको हम ढक देंगे और उबलने देंगे। तब तक हम तैयार करते हैं अपनी रसमलाई जो हमने आ, अपना छेना तैयार करके रखा था। तो मुझे यहाँ पे बनानी है angoorirasmalai, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे छोटे-छोटे, आपने देखा मैंने छोटे-छोटे पेड़े बनाए हैं, हालांकि ये काफ़ी फूल जाएंगे अभी। आ, तो इस तरह से मैंने इसको राउंड बॉल बनाया और हल्का सा हाथों से फ्लैट कर दिया। बस इसी तरह से हमें अपने सारे रसमलाई तैयार कर, करने हैं। आप पास से दिखाती हूँ आपको। अगर आपका इस तरह से देखिए टूट रहा है तो आप हाथों के बीच में इस तरह से उसको मसलें ताकि ये एक जगह इकट्ठा हो जाए और उसके बाद इसका राउंड बॉल बना लें। कोशिश करें कि क्रैक फ्री आपका बॉल बने। और आप देखिए मैंने हाथों में कोई चिकनाई नहीं लगाई है, ये सारा छेने का ही जो मॉइस्चर है, चिकनाई है, वो मेरे हाथों में आ रहा है। तो बस इसी तरह से हम सारे पेड़े अपने तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए ये इस तरह से बन के तैयार है। कुछ मैंने थोड़े से सजावट के लिए, एक्चुअली ये रसमलाई मैं केक के लिए बना रही थी, तो थोड़े से मैंने बड़े साइज़ में बनाए हैं और कुछ मैंने angoorirasmalai बनाई है। तो यहाँ पर आ, मैंने क्या किया है, आ, जो रस हमारा चाशनी थी ना वो उबलने लगी है। तो मैं क्या कर रही हूँ, एक कप चाशनी निकाल के मैं इस तरह से एक अलग बर्तन में निकाल रही हूँ, ठीक है। ये क्यों किया है हमने, मैं बाद में दिखाऊंगी। इसमें मैं क्या करूंगी, जो ये चाशनी हमने निकाली है ना, इसे मैं फ्रीज़र में रख दूंगी एकदम चिल्ड होने के लिए, ठंडा होने के लिए, ठीक है। और अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया था, आ, जब मेरी चाशनी उबल रही थी तो एक छोटा सा जो मैंने अभी ये रसमलाई बनाई ना, उसमें से एक छोटी सी बॉल मैंने टेस्ट करने के लिए इसमें डाली, बहुत छोटी सी डाली थी फ्रेंड्स। आप देखिए कितनी फूल गई है ये। आप जब भी बनाइएगा तो ये टेस्ट ज़रूर करिएगा, इससे आपको पता चल जाएगा आपकी रसमलाई चाशनी में जाने के बाद खुल तो नहीं रही है। और लगभग ये पाँच मिनट से इसमें उबल रही है। आप देखिए कितना स्पॉन्जी टेक्सचर है इसका और बिल्कुल सही मिक्सचर बना है। जो प्रोपोर्शन मैंने बनाया है उसके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। आप देखिए बिल्कुल भी फटा नहीं है। और यहाँ पे मुझसे बस सिर्फ एक गलती हुई है, वो ये कि मैंने भगोना थोड़ा सा छोटा ले लिया, मेरी रसमलाइयाँ काफ़ी फूल गई थी। तो आप कोशिश करें थोड़ा सा खुला बर्तन लीजिएगा, थोड़ा बड़ा बर्तन लीजिएगा। अभी आपको मैं दिखाऊँगी जो मेरी फॉल्ट हुई थी। हालाँकि बनी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही सुपर सॉफ्ट। अब देखिए जैसे ही आ, मैंने वो बॉल निकाला टेस्ट वाला तो जो उबलता हुआ जो मेरा चाशनी है उसमें मैं ये थोड़ी थोड़ी अपनी बॉल्स डाल रही हूँ। और जैसे ही चाशनी का उबाल कम होता है मैं अपना हाथ रुक देती हूँ, क्योंकि हमेशा हमारी चाशनी में बॉईल आना ही चाहिए। तो देखिए फिर से मैंने डालना शुरू किया और इस तरह से अपने सारे बॉल्स मैं इस चाशनी में डाल दूँगी। यहाँ पे आपको फ्लेम बिल्कुल हाई रखनी है। आपकी चाशनी हर समय खौलनी चाहिए, हर समय बॉइलिंग स्टेज पे होनी चाहिए, क्योंकि जो ये बॉल है ये सिर्फ झाग में ही पकेंगे। हमारी जो चाशनी का जो उबाल आएगा उसमें जो झाग बनेंगे उससे ये हमारी बॉल हमेशा ढकी हुई रहनी चाहिए। तो उबाल कम ना हो उसके लिए मैंने ढक्कन लगाया और इसको अब हमें पकाना है लगभग पंद्रह से सत्रह मिनट। तो पाँच मिनट मैंने बिल्कुल भी ढक्कन नहीं खोला, पाँच मिनट इसको मैंने पूरा हाई टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से उबाला है। और आफ्टर फाइव मिनट मैंने इसका ढक्कन इस तरह से खोला और चेक किया और आप देख सकते हो साइज़ बिल्कुल डबल से भी ज़्यादा हो गया है। और आप देख रहे होंगे ज़रा ज़रा सा भगोने के साइड में जो आए हैं ना छेने के दाने, वो इसी वजह से आए कि आपस में ये टकरा रही थी, इनको जगह नहीं मिल रही थी। और साइज़ आप देखिएगा कि जो मैंने बॉल डाली थी उससे तीन गुना हो गया है। तो इसको चलाना कैसे है ये आपने देखा, मैंने चमचे से इसको बिल्कुल हल्का हल्का सा नीचे दबाया ताकि ये आप नीचे की तरफ प्रेस हो जाएँ। अब जब भी आपको चलाना हो या तो इस तरह से भगोने को हिलाएँ या फिर बिल्कुल फ्लैट स्पून लेके बहुत हल्के हाथों से इसको नीचे करें। बस इसी तरह से झाग बनने देने हैं, झाग कम नहीं होने चाहिए। तो ये देखिए कितने अच्छे से झाग बन रहे हैं। इसे मैं हाई टू मीडियम फ्लेम पे ही उबाल रही हूँ। और जैसे ही आपको लगे कि झाग थोड़े से भी बैठ रहे हैं तो आप क्या करोगे, ढक्कन लगा दोगे। अब यहाँ पे होता क्या है, जब हम इसे हाई फ्लेम पे उबालते हैं फ्रेंड्स तो चाशनी गाढ़ी हो जाती है और गाढ़ी चाशनी में हमें रसमलाई नहीं पकानी। तो हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ पे गर्म पानी लिया है, एक कप गर्म पानी, इसको मैंने थोड़ा सा डाला। अब जब थोड़ा सा डालने के बाद होता क्या है, झाग बैठने लगते हैं, तो मैं ढक्कन लगा देती हूँ ताकि झाग वापस से बन जाए। और फिर से थोड़ा सा ऐड करा तो लगभग आधा कप पानी मैं इसमें ऐड कर दूंगी, इसी तरह से थोड़ा थोड़ा करके। इससे दो फ़ायदे होंगे गर्म पानी डालने से, एक तो हमारी चाशनी ठंडी नहीं होगी और दूसरा आ, हमारी चाशनी जो गाढ़ी हो गई है वो थोड़ी वापस से पतली हो जाएगी। तो अब मैं दिखाती हूँ आपको दूसरी बार। लगभग पंद्रह मिनट हो चुके हैं और हमारी रसमलाइयाँ बहुत अच्छे से पक चुकी हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देख, आपको चाशनी की क्वांटिटी से ही पता चल रहा होगा। और जो हमारी इसकी पहचान क्या होती है, जो हमारी रसमलाई है वो नीचे की तरफ बैठने लगेगी, यानी भारी होके वो नीचे तले की तरफ जाने लगेगी। और ये देखिए आप देख रहे हैं, तो मैंने अब क्या करना है, गैस बंद कर दी है। और जो हमने फ्रीज़र में रखी थी ना चाशनी एक कप भर के, उसमें मैंने एक कप पानी और डाल दिया था और बिल्कुल ठंडी ठंडी चाशनी मैंने इस रसगुल जो हमारी रसमलाई बनी है उसके ऊपर डाल दी। ठंडा पानी डालते ही आप क्या देखोगे, जो आपकी रसमलाई है वो नीचे को बैठ जाएगी। ठीक है, यही पहचान है इसके पकने की। अब इससे क्या हुआ, इसका कुकिंग प्रोसेस रुक गया और जो चाशनी है ये हमारी थोड़ी सी ठंडी हो गई। तो यहाँ पे अब हम इसे पूरी तरह से ठंडा हो जाने देंगे, इतना ठंडा कि हम आराम से इसमें हाथ डाल सकें। तो देखिए, ये देखिए आप साइज़ देख रहे हैं। अब हम इसे क्या करेंगे, एक एक करके इस तरह से बहुत ही हल्के हाथों से आप इसे स्क्वीज़ करिए और इसकी जो एक्स्ट्रा चाशनी है वो निकाल दीजिए। बहुत ही हल्के हाथों से करना है फ्रेंड्स ये आपको, अदरवाइज़ ये इतनी डेलिकेट है कि ये टूट जाएंगी। तो मैं एक एक करके ये निकाल रही हूँ और मेरे पास है ये ट्रे, तो इस ट्रे में मैं ये सारी अरेंज करूँगी। तो आप देख सकते हैं ये सारी रसमलाई मैंने इस तरह से अरेंज कर ली हैं। और जो हमने ये दूध गाढ़ा किया था प्रीमिक्स डालकर, इसे मैंने हल्का सा गुनगुना है, ये बहुत गर्म नहीं है, उबलता हुआ नहीं डालना है। जो मैंने बनाया था बस उसको ढक के रख दिया था, तो ये हल्का सा गुनगुना है। अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से अपनी रसमलाई के ऊपर पोर करेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। इस तरह से आप चम्मच से डालें ताकि आ, क्योंकि हमारी रसमलाई है इतनी डेलिकेट है, अगर आप एक साथ पलटोगे तो हो सकता है वो टूट जाए। तो हमें क्या करना है, जो हमने चाशनी इसमें से निचोड़ के निकाल दी थी, हमें वापस से उसमें आ, फिल करनी है ये अपनी आ, दूध बन आ, जो रबड़ी बनाई है दूध की ये। तो हम क्या कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा इसमें अब डाल रहे हैं। अब आप देखेंगे जैसे जैसे आप डालोगे, क्योंकि ये गुनगुनी है हमारी रबड़ी, तो ये जो रसमलाई है ये इसे सोक कर लेगी और फूल जाएगी। और इस तरह से देखिए मैंने इतनी डाल दी है। थोड़ी देर थोड़ी देर के बाद जब ये रसमलाई सारा दूध अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगी तो हमने फिर से इसके ऊपर एक बार और पोर करना है। देखिए आप पहले से कम हो गया तो मैं एक बार और पोर कर रही हूँ और वापस से जब ये कम होगा तब मैं इसे एक बार और डालूंगी। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, हम इसकी करेंगे सजावट। तो इसके लिए मेरे पास जो मैंने ड्राई फ्रूट्स कोसली ग्राउंड किए हुए थे, तो इसे मैं हल्का हल्का इसके ऊपर स्प्रिंकल कर रही हूँ। यहाँ पे आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से काजू बादाम और पिस्ता की महीन जो शेविंग थी वो इस तरह से इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दी है। इसके बाद मेरे पास है ये दूध में घुला हुआ केसर, जिसमें मैंने थोड़ा सा केसरिया कलर ऐड किया है, आ, बिल्कुल इसे मार्केट वाला लुक देने के लिए, तो वो मैंने इस तरह से इसके ऊपर हल्का हल्का सा छिड़क दिया है। आप चाहें तो इसे बिल्कुल अवॉइड कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। और साथ में है यहाँ पर मेरे पास चांदी का वर्क, ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है फ्रेंड्स। अगर आपको अच्छा वाला मिले तभी यूज़ करिएगा, ये ब्रांडेड है, आ, हमारे घर के पास आसानी से मिल जाता है। अगर आपको मिल जाए तो ज़रूर लगाइए, इससे ये काफ़ी देखने में सुंदर लगती है। तो अब मैंने देखिए इसे रख दिया था फ्रिज में तीन घंटे सेट थोड़ा सा ठंडा होने के लिए और अब मैं आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल आउटकम, ये कैसी बनी है और आप देखिए कितनी सुपर सॉफ्ट बनी है। अब साइज़ भी आप देख लीजिए, मैंने बॉल्स आप लोगों के सामने ही बनाए थे। देखिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ पास से। ये देखिए, ये है मेरी तैयार रसमलाई और मैं पास से इसका टेक्सचर दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। आप इसका स्पॉन्ज देखिए, आप इसकी जाली देखिए और ये देखिए इतने नरम हाथों से ये कट रही है, बिल्कुल आ, मतलब ज़ोर नहीं लगाना पड़ेगा, आप चम्मच रखने से ही पता चल रहा होगा आपको। और ये देखिए, देखा आपने इसका स्पॉन्ज कितना परफेक्ट आया है। और अभी मैं एक मैजिक भी दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ये ऐसा नहीं है कि टूट जाएंगी। ये देखिए मैंने इसको लिया, अब मैं इसको स्क्वीज़ कर रही हूँ, ठीक है। मैंने इसका सारा जूस निकाल दिया जो अंदर एब्जॉर्ब था, ठीक है। अब मैं इसे वापस से इसी दूध में डाल रही हूँ। इसको थोड़ा सा इसमें रखा रहने देंगे, थोड़ी देर बाद मैं आपको फिर से दिखाती हूँ। ये देखिए, ये वापस से स्पॉन्जी हो जाएगी पहले की तरह।
तो फ्रेंड्स बताइएगा ज़रूर आपको ये मेरी रसमलाई की रेसिपी कैसी लगी। आ, सारे टिप्स और ट्रिक्स मैंने आप लोगों को दिए हैं, तो ट्राई ज़रूर करिएगा और अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।